हेलो गाईज कैसे हो कैसे हो दोस्तोो देखिए दोस्तो एक सोसल मेडिया जिसे गुगल पे एक एड चल रहा है फेस्बुक पे चल रहा है वो एड चल रहा है कि कि अगस्त महीने में सिक्कों की हमारे बहुत ही बड़ी परदर्सनी है उसमें आप पुराने सिक्के और जो नोट है वो सेल कर सकते हैं तो एक एड को दे के बहुत सारे लोगों का इसके पास फोन भी जा रहा होगा और मैंने भी कल वो एड देखा है कि अगस्त महीने में एक बहुत ही बड़ा हमारे परदर्सनी है उसमें नबर भी दे रहे हैं तो क्या वास्त में अगस्त महीने में कोई परदर्सनी है या वो अप हो होटा मेसेज मना के डाल रखा है इसका हम पता करेंगे क्या वास्ता में अगस्त महीने में एक परदर्शनी है जिसमें सिक्के भी केंगे या वो जूट है वाइरल है क्या करते हैं अपनों इस नमर पर बात करते हैं यह देखे एक मेसेज जो है यह अगस्त महीने का दे रहा है इसने कि हमार कता है बहुत सारे लोग इसके पास रहे हूंगे मैं भी कर रहा हूं पता करेंगे वास्ताफ में है यह शूठ बोल रहा है तो अपन पता करेंगे कि यह भी वास्त में रिजिस्टेशन चार्ily मांगेगा अगर रिजिस्टेशन चार्ज मन के वहीं प्रोसेसिंग रहेंगी तो ऑड市 यह भी प्रोड्ड है या प्र पता करते हैं पर मैं इस नमर्ब़े कोल करता हूं और अभी पता कर लेते हैं अभी नमWow नमबर भी दे रहखें आप देके सकते हो एड़ सक्तार कर देखा भी होगा हलो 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 हाजी सर नमस्कार नमस्कार अगस्त महीने में क्या परदर्सनी शिक्के पूराने शिक्के नोटों की क्या है सरी आप पार अगस्त हाजी सर अच्छा इसके लिए आप पहले से सिक्क्योर नोट खरीद रहे हो तो सर कहां पे हैं ये परदर्शनी अच्छा तो इसमें मतलब सिक्कों की जो परदर्शनी लगाओगी इसके लिए पहले से सिक्क्योर नोट खरीद रहे हो मतलब यह ना कि दूसर में कह रहा है तो मेरे पास भी एक शिक्का है तो अगर आप ले सके तो कि पांच रुपे का शिक्का है पुराना वाला है बहुत ज्यादा पुराना है साथ 1885 का है हां तो बिल्कुल बेज देंगे वोट्षप पे पिक तो क्यों नहीं बेजेंगे इसी नमर पे बेज लाएंगा चलो सर मैं बेजता हूँ आपके पास पोटो शेंट कर देता हूँ ना शरी यह जो परदर्शनी है यह किती तारिक से हैं पांस दिन की लगेगी वहां हेडराबाद में लगेगी अच्छा तो उसके लिए आप पहले से ही मतलब यह खरीद के तो मैंने इसर यह एट कल देखा था तो यह कब से खरीद रहे हो आप यह हमारे कंपने में तीन चाथ साल हो गए नहीं इस परदर्शनी के लिए जो स्पेसल आपने मेसेज मना रहा है ना वो कब से स्टार दो कब से किया है चलो सर मैं आपके पास भेश देता हूँ ना ओके तो इसने भी सिक्के की फुटू ही मांगी है भेश देते हैं क्या वास्तम में परदर्शनी में लगाएगा या यह भी अपन को हर विक्ति की तरह जूट ही बोल रहा है मैं इसको सेंड कर देता हूँ और पता कर लेते हैं तो मैंने इसको भेज रहा हूँ देखिए यह इसने देख भी लिया है मैंने भेज भी दिये फुटू इसको और यह देखिए यह पुटू मैंने इसको मेरे जो सिक्का है उसकी भेज दिये अब वापस इसको कॉल करते हैं और पूछ लेते यह company में बेजेगा तब तक देख लेते हैं अपने call करते हैं क्या कहता है क्या अपना शिक्का भी परदर्शनी में लगएगा यह अपने साथ भी फ्रोड करता है अधी दूसरे कॉल पर जाएं हो सकता है को दूसरा कॉल आ गया होगा नेया एड लगा रहा है इसने जो अगस्त महीने में परदर्शनी का नाम लेके इसने जो एड लगया है उसकी सचाहिए आज अपन जान रहे हैं क्या यह फ्रोड करेगा अभी वेटिंग में चल रहा है इसका कॉल यह वापस कॉल आई गया है उसका मैं उठाता हूँ क्या कहता है हाजी सर अच्छा सर अच्छा सर उसका प्राइज होगा इस चीए कि अभी प्राइस क्या लग पौन सुरुपे मिलेगी तो सर इसके लिए क्या प्रोसेसिंग रहेगी यह इसको लेने के लिए आप आओगे हमें बेजना पड़ेगा अच्छा इसका रजिस्ट्रेशन तो सर रजिस्ट्रेशन कर दीजिया हमारा ना अच्छा उसमें आपका डॉक्मेंट और ग्यारा सुनियाद और रुपे की पीश लगेगा डॉक्मेंट क्या लगेगा डॉक्मेंट अधार और पीश तो सर उस एड में तो आपने पीश का देई निरका ना बिलकुल फिरी रजिस्ट्रेशन डेयर का है तो सर पूरा पैमेंट अकाउंट में आएगा या क्या है पूरा अकाउंट में आएगा आपको अकाउंट में और तो अधर्य जो एड दे रखा था परदर सनी का उसमें तो रजिस्ट्रेशन चार्ज की बात नहीं और गेती इसलिए तो मैंने फ्वोन कर दिया इज वरना तो मैं नहीं करता हूं? तो राजिस्ट्रेशन चार्ज ये कहां से आ गया सर ग्याराघिस्ट्रेशन फिरा अपटता है तभी आपका उच्छाले सकते उसे पहले नहीं है। अच्छा यसे ले नहीं सकते तुसर एक काम कीजिए ना आप रजिस्टेशन कर दीजिए जो हमारा हाप पेमेंट आदा पहले अकाउंट में आएगा ना उसमें से आपके जो 1199 में यह काट ले ना अरे तो वो को टिक्र नहीं है पर 1199 रुपए आप जब पहले प्ये करोगे जी तो मतलब 1199 पहले ही करने पड़ेंगे अच्छा पहले नहीं हो सकता जर तो मेरा जार कार्ड भी अभी मेरे पास नहीं है वो भी साम को बेज़ें तो वो तो अभी बेज़े ना आप गंडे दो गंडे में जैसे मैं अभी आप आपको 1199 सेंट कर दो तो रंतिक कर देता हूं उसके बाद में कितीक देर बाद में मेरा पैमेंट आएगा आपको साम तक आपका पैमेंट अकाउंट में आ जाएगा अभी मेरे को कोई रसीद बगेरा या मिलेगा कोई ऐसा प्रूप है हाँ आपको एक रसीड रसीट की आप आ चाह तो मेरे को 1199 में तो सेंट करनी ही पड़ेंगी मतलग हैं तो सब्सक्राइप 12-1 surv 20-2 नाट फोन पर कैईसे Iljak रहा हूं ग्याप तो कोण से नम पर करना पड़ेगा अच्छा यहीं नम‐र पढ़िए तो सर्मेने देखा था इसमें की जो आपकी बदल समीं है इद्राबाद में उसके लिए आप जो रजिस्टेशन के लिए खिक्टे और जो नोट ले रहे हो उसमें जी रो जर इस चार्ज से ले रहे हो तो यह आपने जयरा को इसा लग रहा है कि आप प्रोल है तो क्या सिस्टम है नहीं तो वह तो सही है लेकिन मेरे को तो इसा ही लग रहा है क्योंकि पहले उसमें मेसेज में तो आपने जीरो रिजिस्टेशन चार्ज बता रहा है आप 1109 बता दिया यहां तो फिर आप उसी मेरे पैमेंट में से काट लेना ना कोई दिकत नहीं है अच्छा तो बंदा कब आए गामारे सिक्का लेने इस जो महूं रहा आप उर्यस्टेशन 2021 नेचर बास कब इते दिन बाद में लगें हिवें अच्छा तो आप एक काम कीजिए ना सर आपके पास से कर दीजिए जो पेमेंट है मैं जैसे मेरा पेमेंट आएगा आपको सेंड़ कर दूँगा क्यों सर एक बार कर दीजिए ना आपको तो पता है कि पेमेंट आएगा तो जैसे आएगा मैं आपको सेंड़ कर दूँगा अच्छा तो मतलब बिना रजिस्टेशन चार्ज कुछ भी नहीं हो सकता प्रोड गर रहे हो ना आप तो यह देखिए दोस्तों इस तरह का एक यह मेशेज चल रहा है आप सब ने देखा होगा नहीं होतों देखा तो आपको नजर आ जाएगा यह वोट्षप पे भी चल रहा है और यह फेश्बुक और गूगल पे एड़ भी डालर का है कि अगस्त महिने में हमारे एक बहुत ही बड़ी परदर्शनी होने वाली है उसमें आप सिक्के और उसके लिए हम सिक्के और नोट खरीद रहे हैं और रिजिस्ट्रेशन चार्ज उसमें जीरो बता रहा है पिर यह रिजिस्ट्रेशन में भी ग्यारा सुन इ बेजने हैं यह लोग फ्रोड तरीके से पागल बनाते हैं और अपने से पैसे डलवा लेते हैं पहले यह रिजिस्ट्रेशन के नाम से डलवाएंगे उसके बाद में जी एस्टी सर्वीस अलग-अलग तरीके से पिर से डलवाते रहते हैं ध्यान रखना दोस्तों मैं फिर यही कऊंगा कि इस तरह से किसी के पास भी रिजिस्ट्रेशन चार्ज नहीं बेजें इनके चकर में नहीं पड़ें